नमस्कार मैं डॉक्टर जहनक सकलेचा प्रेगनेंसी के दौरान अक्सर महिलाएं हमसे एक सवाल करती हैं क्या मैं चाए और कॉफी पी सकती हूँ तो आज इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर बात करेंगे देखिए टी और कॉफी दौनों में ही कैफीन होता है जो एक स्ट्यूमिलेंट है जब भी हम लेजी फील करते हैं लो फील करते हैं तो हम टी और कॉफी ले लेते हैं और आफटर टेकिंग इट वी फील बेटर पर आज हम बात करेंगे कि प्रेगनेंसी के दौरान टी और लेने से क्या होता है एक स्टडी में पाया गया कि कैफीन प्लेसंटा को क्रॉस करके बेबी की हेल्थ पे इंपेक्ट डालता है और क्योंकि प्रेगनेंसी में आपका बेबी स्टिल डवलपिंग स्टेज में रहता है तो उसका इम्यच्योर लीवर और ब्रेन दौनों ही कैफी है क्योंकि कैफीन एक ड्रग है जो एसस्ट्यूम्लेंट काम करता है इसलिए इट कॉज़ेस रैपिट हार्ट बीट और कई बार आपके स्लीपिंग पैटर्न भी चेंज हो जाते हैं इसके अलावा कैफीन एक डायूरेटिक भी है तो ये बॉडी को डिहाइड्रेट भी जल और आपके बेबी के लिए हेल्दी नहीं है पर अगर आप टी और कॉफी लेना ही चाहते हैं तो ये ध्यान रखें कि 200 ग्राम पर डे से ज़्यादा कैफीन आप नहीं ले और अगर आप ब्रेस फीदिंग मदर हैं तो भी आपको आपके कैफीन का इंटेक कम ही करना है 200 ग्र अब जानेंगे थ्री बेस्ट अल्टेनेटिव जो आप टी और कॉफी की जगे ले सकते हैं जो रिफ्रेशिंग भी हैं और हेल्दी भी हैं फर्स्ट है लेमन वाटर फ्रेश लेमन वाटर आपकी हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है साथी प्रेगननसी के दरान होने वाली या फिर जी का प्राने की शिकायतों को भी ये दूर करता है लेमन डाजेस्टिब ट्रेक्ट और स्किन के लिए भी बहुत अच्छा है तो जब भी आपका टी और कॉफी लेने का मन करें तो आप ट्राइ करें उसे लेमन वाटर से रिप्लेस करने का सेकिंड है कोकोनट को भी दूर करता है और ये इम्मुनिटी को भी इंक्रीज करता है थर्ड है योगर्ट याने दही दही इस अ गुट सोर्स ऑफ केल्शियम एंड गुट प्रोबायोटिक बैक्टीरिया दही का यूज करके आप बहुत से रिफ्रेशिंग रेसिपी भी बना सकते हैं जो हेल् कुट योगर्ट लसी बटर मिल्क एट्सेक्टरा तो एट दे एंड मैं यही काऊंगे कि ट्राइट रिप्लेस यूर कैफीन इंटेक अगर आप नहीं कर सकते तो मेक शूर किया आप लिमिटेट कॉंटिटी में ले आई होप आपको यह वीडियो पसंद आया हो मिलते हैं न